हमारी धर्ती में ऐसी बहुत सी खुबसूरत जगहें हैं जिनको देखकर उनकी वास्तविक्ता पर भरोसा नहीं होता जिन्हें देखने पर एकदम मुवी सीन की तरह लगता है तो आज हम ऐसे ही कुछ जगह के बारे में बात करेंगे तो शुरुआत करते हैं नमबर वन से जंगरी डॉंग्सिया जियो पार्क ये खुबसूरत पहाड़ी चाहिना में इस्थी थे इसका रेन्वो कलर इसे दुनिया भर में सबसे यह दा यूनिक बनाता है जो कि देखने में तो बेहत बनावड़ी लगता है लेकिन यह जगह प्रकृति की देन है जो कि आज से करोड दो वर्स पहले सबसे ज्यादा खनिश्पदार्थों के पाया जाने के कारण इसका यह रूप देखने को मिला नंबर दो मेचू पिच्चू इस जगह को वर्ल्ड वेस्ट हरिटेज की सूची में सामिल किया गया है यह जगह पेरू की सबसे फेमस जगहों में से एक है यहा वहाँ के उची उची परवत संकलाओं से घिरा हुआ है और यह जगह खुद ही 8000 फीट की उचाई पर बनी है इसके आसपास का नजारा तो देखते ही बनता है आपने आज तक इंसानों के द्वारा बनाए गए बहुत सारे स्युमिंग पूल देखे होंगे लेकिन आज मैं जिस स्युमिंग पूल के बारे में बाता आ रहा हूँ इसे इंसानों ने नहीं बलकि प्राकृतिक रूप से ये बने हैं और यह दुनिया की सबसे खुबसूरत स्युमिंग पूल में से हो सकते हैं और यह एक दो नहीं बलकि बहुत सारे हैं और सब अलग अलग अकार के हैं इस स्युमिंग पूल में आप राजाओं महराजाओं क तरह नहाने का लुफ्त उठा सकते हो नमबर चार चेरी ब्लाजोम सीजन जापान यह जगा जापान में बसंत रितु के सीजन बहुत ज्यादा शांदार लगती है इस समय यहां प्राकृति का अंदेखा और बहुत खुबसूरत नजारा देखने को मिलता है चारों तरफ गु इस आइलेंड में जरूर जाना चाहिए क्योंकि यह छोटा सा दूइप समू अपने अंदर बेहत प्राकृतिक खुबसूरती को समेटे हुए है यहां का पानी सीशे की तरह साफ दिखता है और निलक काच की तरह दिखता है जिसके करने यह बहुत सारे टूरिस्ट को अपन देंड एकूरा टाइपिन में प्रम्न का यह दूर दिखता है जिसके करते है यह दो तरह समूर इन हैं दो ड्राकृतिक तरह से में हैं तरह लूरह दो कि मैं अरूर कि तरह से खूरा है बहुतते हैं जाज जो कि अजए भीस